हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग exercise 3.7 Bartlett and Sherbert book का जो एक्सरसाइज के प्रॉब्लम्स है वो सब देखेंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, let summation A N is a series and summation B N be such that the terms of B N are same and are of same order except terms of which A N equal to zero. Show that summation A N is convergent to A if and only if summation B N converges to A. मतलब क्या कहता है कि कोई भी एक सीरीज है मेरे पास समेशन ए एन, इससे ये सीरीज समेशन ए एन से मैं एक दूसरा सीरीज बनाया जो समेशन बी एन कहता है, और ये कैसा है कि समेशन ए एन का जितने भी टर्म्स है वो सब बी एन में बिठाया, सिर्फ जो ए एन का टर्म जीरो है उनको छोड़ के। एन एन का जो मतलब मान लीजिए A N equal A one equal to three, तो वो B one equal to B three होगा, ए टू इक्वल टू फोर है तो B two equal to B four होगा, ए थ्री इक्वल टू अगर जीरो है तो B three equal to zero नहीं होगा, ए फोर इक्वल टू अगर मान लीजिए वन है तो B three equal to one होगा, ठीक है। मतलब ए एन का जो जीरो वाला टर्म है उसको सिर्फ मैं स्किप किया, ऐसे करके बी एन को बनाया। तो कहता है कि अगर A N summation A N A पे कन्वर्स कर रहा है तो समेशन बी एन भी ए पे कन्वर्स कर रहा है, वो दिखाने को कहता है, ठीक है। चलिए कैसे करेंगे। Notice that since the terms for which A N equal to zero has been omitted, sequence of partial sum summation B N is actually subsequence of summation A N. अभी देखिए सिर्फ ए एन का जो टर्म है वही सिर्फ मैं स्किप किया, मतलब ओमिट कर दिया बी एन बनाने के टाइम में। तो क्या कहता है कि B N summation B N जो होगा वो एक्चुअली क्या है, समेशन ए एन का सबसीक्वेंस है, क्योंकि बी एन में जितना भी टर्म है वो सब ए एन में है, लेकिन ए एन में जितना भी टर्म है वो सब बी एन में ही है। ए एन में जो जीरो टर्म है वो बी एन में नहीं है, लेकिन बी एन में जितने भी टर्म है वो सब ए एन में है। मतलब क्या है, B N is a subsequence of A N. तो सबसीक्वेंस थ्योरम से क्या कहता है, समेशन ए एन अगर ए पे कन्वर्स कर रहा है तो इसका सबसीक्वेंस भी ए पे ही कन्वर्स करेगा। तो मतलब क्या हुआ, समेशन बी एन भी ए पे ही कन्वर्स करेगा। अब एक कन्वर्स थ्योरम, ये एक of if and only if statement है, तो मतलब इसका दोनों तरफ से प्रूव करना पड़ेगा। तो एक, एक साइड से तो प्रूफ हो गया, अभी कॉन्वर्सली क्या प्रूव देखते हैं, क्या कैसे प्रूव करेंगे। मान लिया कि समेशन बी एन कन्वर्स कर रहा है ए पे, तो by the definition of convergence क्या कहता है, for every epsilon greater than zero there exist N one belongs to N such that for all n greater than equal to N one summation of B I minus A is less than epsilon, ठीक है। ये कन्वर्जेंस, कन्वर्जेंस का डेफिनेशन है। कन्वर्जेंस का डेफिनेशन के हिसाब से समेशन ए एन अगर ए पे कन्वर्स कर रहा है तो समेशन, समेशन बी एन अगर ए पे कन्वर्स कर रहा है तो summation B I minus A is less than epsilon होना पड़ेगा। Now from definition of B N, summation B N, we know that for some N two greater than equal to N one, for some N two greater than equal to N one summation I equal to one to N one B I is equal to summation I equal to N to A I. कैसे देखिए, बी आई का जो टर्म्स को सम करने से ए आई का टर्म्स का जो सम करने से इक्वल होगा, क्योंकि ए आई में सिर्फ जीरो जो टर्म्स है, जीरो वाला जो टर्म है उसको ही मैं हटाया बी आई से, तो मतलब जीरो तो ऐसे भी सम करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा जीरो का सम करने से, ठीक है। इसलिए ए आई का जितना भी टर्म है उनको सम करने से और बी आई का जितना भी टर्म है उनको सम करने से इक्वली होगा। तो हम बी आई के जगह पे ए आई को बिठा सकते हैं, ठीक है। तो बी आई के जगह पे हम ए आई को कैसे लिख सकते हैं, for n naught greater than equal to n one, क्योंकि देखिए ए आई में टर्म ज़्यादा होगा लेकिन टर्म जितना भी होगा वो सब सेम ही सेम ही होगा, क्योंकि ए आई में क्या है जीरो से कुछ जीरो टर्म है, जीरो टर्म है, इसलिए टर्म थोड़ा ज़्यादा होगा, इसलिए हम n naught greater than equal to n one लिया। एन वन है बी आई बी एन का टर्म, बी एन में जितना भी टर्म है वो, ठीक है। <clears throat> तो I equal to one to n, summation I equal to one to one A I minus A का जो वैल्यू होगा वही summation I equal to one to n one B I minus A का वैल्यू होगा, क्योंकि समेशन का वैल्यू सेम ही होगा, ठीक है। और वो लेस देन एप्सिलॉन है, ये अगर लेस देन एप्सिलॉन है तो ये भी लेस देन एप्सिलॉन ही होगा, मतलब क्या होगा B n summation B n अगर ए पे कन्वर्स कर रहा है तो समेशन ए एन भी ए पे ही कन्वर्स करेगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दूसरा प्रॉब्लम क्या कहता है। Show that the convergence of a series is not affected by the changing a finite number of terms, finite number of its terms. मतलब एक कन्वर्जेंस सीरीज है, मान लीजिए कि कहता है कि अगर मेरे पास एक कन्वर्जेंस सीरीज है, इसका मैं कोई भी एक फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स अगर मैं चेंज कर दिया, इसका फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स मैं चेंज कर दिया, ठीक है। मान लीजिए एक मेरे पास सीरीज है जिसमें इन्फिनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है, मैं इसमें से कुछ, और ये कन्वर्जेंस सीरीज है, मैं इसमें से कुछ फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स को मतलब चेंज कर दिया। मान लीजिए पहला जो दस टर्म है उसको मैं चेंज करके कुछ अलग दस टर्म लिख दिया, ठीक है। तो इसका जो कन्वर्जेंस होगा वो फर्क नहीं पड़ेगा, मतलब कन्वर फिर भी वो कन्वर्जेंट होगा, ऐसा प्रूव करने को कहता है। तो मैं मान लिया कि कोई भी एक sequence summation A n, sorry series, कोई भी एक series summation A n be a convergent series, कोई भी एक सीरीज समेशन ए एन मेरे पास है जो कन्वर्जेंट है, and summation B n B B n be any series with a n equal to B n for all n greater than equal to n naught, मतलब एन नॉट के पहले का जो टर्म है उसको मैं चेंज कर दिया, लेकिन उसके बाद वाला जो टर्म है, क्योंकि मुझे कहा कि finite number of terms change करना है, तो मैं एन नॉट तक, एन नॉट कोई एक फाइनाइट नंबर है मान लिया, और इतना तक जो टर्म है उसको मैं चेंज कर दिया, लेकिन उसके बाद वाला जो टर्म है वो सब सेम होगा, ठीक है, उसको मैं चेंज नहीं कर सकता क्योंकि finite number of terms change करना है मुझे। For some n naught belongs to N, ठीक है। So summation B n is series obtained by changing finite number of terms of the summation A n, मतलब समेशन बी एन एक ऐसा सीरीज है जिस जो मैं मैं मतलब A n summation A n से फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स हटाने के बाद बी एन बना है, ठीक है। अभी देखिए, अभी प्रूव करना है कि बी एन भी कन्वर्जेंट होगा अगर ए एन कन्वर्जेंट है तो। तो let S n equal to, S n equal to मैं क्या मान लिया, k equal to one to n summation A k, ठीक है, और टी एन इक्वल टू मान लिया summation B k, k equal to one to n.
अभी देखिए for n greater than equal to n naught, n naught से बड़ा वाला एन के लिए, ये जो एन नॉट है इससे बड़ा एन कोई भी एक एन के लिए S n minus T n क्या होगा, एस एन क्या है summation of A K, T N क्या है समेशन ऑफ बी के। अभी S n minus T n क्या होगा, k equal to one to n naught A K minus B K plus k equal to n naught plus one to n A K minus B K. मतलब एन नॉट तक जो टर्म है वो, वो क्या होगा, अलग होगा। ए के और बी के का जो एन नॉट तक टाइम हो, टर्म होगा वो क्या होगा, अलग होगा, क्योंकि मैं ए के से एन नॉट तक टर्म को अलग करके ही तो बी के बनाया। लेकिन ए के के बाद वाला टर्म क्या होगा, सॉरी एन नॉट के बाद वाला टर्म ए के और बी के का क्या होगा, इक्वल होगा। मैं इधर लिखा है A n equal to B n for all n greater than equal to n naught, मतलब एन नॉट के बाद वाला जो ए के का और बी ए एन और बी के बी एन का जितने भी टर्म है एन नॉट के बाद वाला वो सब क्या होगा, इक्वल होगा। मतलब ये वाला टर्म, ये वाला सीक्वेंस क्या होगा, जीरो हो जाएगा, और ये वाला सीक्वेंस क्या होगा, ये कांस्टेंट हो जाएगा। इसका डिवाइड करने से कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि देखिए कोई भी जितना भी मान लीजिए दस कांस्टेंट टर्म है, ये के इक्वल टू मान लीजिए दस है, के इक्वल टू के नहीं sorry N naught equal to मान लीजिए दस है, तो A, A one minus B one, A two minus B two plus A three minus B three plus A four minus B four, ऐसे करके करके दस टर्म का माइनस करने से वो हमेशा कांस्टेंट ही आएगा, ठीक है, क्योंकि ये टर्म मुझे मालूम है, मतलब फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स है, फाइनाइट नंबर ऑफ टर्म्स का माइनस करके फिर ऐड करने से क्या होगा, वो कांस्टेंट ही आएगा। तो मतलब क्या है, S n minus T n constant आ गया मेरा, तो S n minus T n constant आ गया, मतलब क्या है, S n minus T n converge हो रहा है, और मुझे पहले से मालूम है एस एन कन्वर्जेंट है, तो S n minus T n भी कन्वर्जेंट है और एस एन भी कन्वर्जेंट है, मतलब टी एन इक्वल टू हम ऐसे लिख सकते हैं S n minus S n minus T n, और ये एस एन भी कन्वर्जेंट है, S n minus T n भी कन्वर्जेंट है। तो दो कन्वर्जेंट सीक्वेंस का समेशन और सब्सट्रैक्शन हमेशा क्या होता है, कन्वर्जेंट होता है, मतलब टी एन भी कन्वर्जेंट होगा, ठीक है। Being the difference of two convergent sequence T n is convergent, ठीक है। तो ऐसे करके हम दिखा दिया कि टी एन इज कन्वर्जेंट, और टी एन क्या था, समेशन बी के, मतलब समेशन बी के जो ए एन एक ए एन से मतलब बी एन ए एन और ए के कुछ भी बोल सकते हैं आप, मतलब ए एन से जो मैं बी एन बनाया था वो अभी कन्वर्जेंट हो गया, ठीक है। ऐसे करके प्रूफ कंप्लीट हो जाता है। फिर हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर थ्री में कहता है कि summation n one by n plus one into n plus two equal to one, ये शो करने को कहता है, n equal to one to infinity जहाँ पे है। पहले हम इसको स्प्लिट कर लेंगे। इसको, इसको स्प्लिट करने का एक तरीका होता है, क्लास ट्वेल्व में हम लोग पढ़े थे, पार्शियल मेथड कहता है इसको, partial method, partial factorisation method, ठीक है। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं one by n plus one minus one by n plus two. आप इसको फिर माइनस करके भी देख सकते हैं, फिर यही आएगा, ठीक है।
तो अभी अगर इसको हम ऐसे लिख सकते हैं तो इसको क्या लिखेंगे, one by n plus one को एन के जगह पे अगर जीरो, एन जीरो से शुरू करना है, एन के जगह पे अगर जीरो बिठाया तो ये क्या हो जाएगा, ये वाला टर्म क्या हो जाएगा, one by one minus one by two, ये हो गया। फिर इसके बाद वाला टर्म क्या होगा, एन इक्वल टू वन अगर बिठाया, एन इक्वल टू वन बिठाने से क्या होगा, क्योंकि n equal to one to infinity तक, जीरो टू इन्फिनिटी तक लेके जाना है मुझे, तो फिर वन बिठाने से क्या होगा, one by two minus one by three, ऐसे ऐसे करके चलता जाएगा। अभी देखिए ये वाला टर्म और ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा, ये वाला टर्म ये वाला टर्म कैंसिल हो जाएगा। फिर इसके लिए वन बाई फोर, ये यहाँ पे एक वन बाई फोर आएगा, ये ये कैंसिल हो जाएगा। ऐसे ऐसे करते करते क्या रहेगा, वन बाई वन रहेगा और लास्ट में one by minus one by n plus two ये वाला टर्म रहेगा, ठीक है, लास्ट में। तो as n tends to infinity होगा, एन जब इन्फिनिटी की तरफ जाएगा तब ये वाला टर्म भी जीरो हो जाएगा, one by n plus two तब जो रहेगा वो भी जीरो हो जाएगा, मतलब क्या रहेगा, वन रहेगा। तो ये क्या हुआ, मतलब ये कन्वर्जेंट टू वन हुआ, मतलब समेशन का वैल्यू क्या होगा, वन होगा। फिर दूसरा दूसरा प्रॉब्लम क्या कहता है कि summation n equal to one to infinity one by alpha plus n into alpha plus n plus one, इसका वैल्यू वन बाई अल्फा होता है। मतलब क्या कहता है कि इसका जो लिमिट है summation one by alpha plus n into one alpha plus n plus one, इसका जो लिमिट होगा वो one plus one by n होगा, वो शो करने को कहता है। अभी देखिए फिर इसको हम स्प्लिट करने से ऐसे लिख सकते हैं, अब इसको माइनस करके फिर देख सकते हैं यही आएगा, ठीक है। इसको अगर लिख सकते हैं तो एन इक्वल टू, अभी अगर n equal to zero to infinity लेके जाना है मुझे, एन इक्वल टू जीरो बिठाने से one by alpha minus one by alpha plus one, फिर इसको इधर एन इक्वल टू वन बिठाने से one by alpha plus one, n equal to two बिठाने से ऐसे ऐसे करके चलता जाएगा। फिर ये ये कैंसिल, ये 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 वाला टर्म ये इधर पे एक आएगा, वो टर्म कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। ऐसे ऐसे करते लास्ट तक क्या बचेगा, वन बाई अल्फा, मतलब ये वन बाई अल्फा पे कन्वर्ट करेगा। ये सब बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम से आप खुद से भी कर सकते हैं एक बार देखने से। फिर फाइव फोर नंबर क्वेश्चन और भी बहुत ईजी था, इसलिए मैं नहीं किया फोर नंबर क्वेश्चन। अभी देखते हैं फाइव फिफ्थ क्वेश्चन क्या कहता है, ठीक है। Can you give a convergent series summation x n and a divergent series summation y n such that summation x n plus y n is convergent, explain. मतलब क्या कहता है कि अगर मेरे पास एक सीरीज से समेशन एक्स एन जो कन्वर्जेंट है और एक सीरीज है समेशन वाई एन जो डाइवर्जेंट है, तो क्या मैं ऐसा एक सीरीज निकल सकता हूँ जो summation x n plus y n जो कन्वर्जेंट होगा? ऐसा हो सकता है क्या? ऐसा कभी नहीं हो सकता है, क्योंकि नो, क्योंकि लेट इफ पॉसिबल, अगर मान लिया कि ऐसा हुआ summation x n plus y n अगर कन्वर्जेंट अगर मेरा हुआ तो क्या होगा, summation x n plus y n minus summation x n वो भी कन्वर्जेंट होना पड़ेगा, क्योंकि summation x n plus y n convergent है और मुझे पहले से कह दिया है कि समेशन एक्स एन कन्वर्जेंट है, तो दो कन्वर्जेंट सीरीज का नेगेटिव करने मतलब माइनस करने से एक कन्वर्जेंट सीरीज से दूसरा कन्वर्जेंट सीरीज माइनस करने से वो भी कन्वर्जेंट सीरीज होता है, मुझे मालूम है। तो क्या होगा, समेशन वाई एन, ये दो ये, इससे ये इसको माइनस करने से क्या आएगा, समेशन वाई एन, और इधर मुझे क्या कह दिया है कि समेशन वाई एन डाइवर्जेंट होगा, लेकिन मेरे हिसाब से ये क्या आ रहा है, अगर मैं ये इसको summation x n plus y n को कन्वर्जेंट लिया तो क्या आ रहा है, समेशन वाई एन कन्वर्जेंट आ रहा है, लेकिन वो क्या है, ये एक कॉन्ट्राडिक्शन है, इसलिए ऐसा कभी नहीं हो सकता है, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू.